दोस्तों आज हम लोग सीखेंगे how synchronous motor works. Electrical में Synchronous Motor Works कैसे करता है, इसका वर्किंग प्रिंसिपल कैसे होता है, ये काम कैसे करता है, इसके बारे में आज थोड़ा हम लोग जानकारी लेंगे या नॉलेज लेंगे। सिंक्रोनस मोटर जो होता है दोस्तों, ये मैग्नेटिक इंटरलॉकिंग वर्किंग प्रिंसिपल के ऊपर काम करता है। सिंक्रोनस मोटर को ऑपरेट करने के लिए दोस्तों डबल सप्लाई देने की जरूरत पड़ता है। सिंक्रोनस मोटर में दोस्तों दो मेन पार्ट रहता है दोस्तों, एक हो गया स्टेटर और एक हो गया दोस्तों रोटर। सिंक्रोनस मोटर के स्टेटर में दोस्तों पहले एसी सप्लाई देना पड़ता है। एसी सप्लाई देने के बाद दोस्तों स्टेटर में दोस्तों मैग्नेटिक फील्ड या मैग्नेटिक फ्लक्स दोस्तों इंड्यूस्ड होता है। जैसे दोस्तों पोनी मोटर और डैम्पर, ये चीजों से दोस्तों इसको दोस्तों एक्साइटेड किया जाता है, मतलब रोटर को एक्साइटेड किया जाता है। उसके बाद दोस्तों रोटर में भी दोस्तों मैग्नेटिक फ्लक्स इंड्यूस्ड होता है। रोटर एक्साइटेड होने के बाद दोस्तों रोटर के बीच में दोस्तों एक मैग्नेटिक फ्लक्स या मैग्नेटिक फील्ड तैयार होता है। दोस्तों रोटर का दोस्तों जो मैग्नेटिक फील्ड होता है और स्टेटर का दोस्तों जो मैग्नेटिक फील्ड होता है, बिटवीन इनके बीच में दोस्तों इंटरलॉकिंग हो जाता है। उसके बाद दोस्तों रोटर रोटेट होने लगता है। मैग्नेटिक इंटरलॉकिंग वर्किंग प्रिंसिपल के ऊपर काम करता है सिंक्रोनस मोटर। उसके बाद दोस्तों सिंक्रोनस मोटर जो होता है दोस्तों सिंक्रोनस स्पीड से रोटेट होने लगता है। इलेक्ट्रिकल फील्ड में दोस्तों सिंक्रोनस मोटर जो होता है दोस्तों बहुत ही एक इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करता है। दोस्तों आज के लिए दोस्तों बस इतने, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया लेके कुछ नया उम्मीदों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।